So hello everyone, welcome back to the another video of the Lost Trader. तो गाइज एक मोमेंटम आ चुका है मार्केट में, प्रॉफिट बुक करने का एक सही वक्त जो जिसका मैं वेट कर रहा था, काफ़ी दिनों से हम सब वेट कर रहे थे, वो आ चुका है मार्केट में। तो मैं आपको अपना प्रॉफिट दिखाऊंगा अभी का, अ, क्यों मैंने कहाँ पे Trade लिया, अ, मेरे क्या लेवल्स थे, क्या सेंटिमेंट्स थे, सबके बारे में बताऊंगा। तो भाई सबसे पहले बात करेंगे मेरा प्रॉफिट कितना है। तो मेरा प्रॉफिट आज का टोटल दस हज़ार नौ सौ बाईस, वही ग्यारह हज़ार के करीब है। तो मैंने जो, अ, जिस बेसिस पे मैंने ये Trade लिया है, ठीक है, आपको सबसे पहले मैं आज की थोड़े से मार्केट कंडीशन समझाता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो कि फ्राइडे को एक बहुत अच्छा अपसाइड मूवमेंट हमें को मिला, एक अच्छी रैली अपसाइड की मिली। तो यहाँ पर जिन लोगों ने, अ, पोजीशन बनाई होगी ना, ठीक है, अ, कॉल में जो पोजीशन बनाई होगी, उन लोगों ने इस कैंडल पे जाके, आप देख सकते हो मार्केट इतना गैप अप दिया और गैप अप देने के बाद पहली कैंडल रेड बन गई। तो मार्केट के सेंटीमेंट पॉजिटिव हैं, जितने भी सोर्सेज हैं सारे की सारी जगह से पॉजिटिव एक वो आ रहा है, अ, मार्केट के ऊपर जाने के सारे के सारे डायरेक्शन आ रहे हैं। तो ये कैंडल रेड क्यों बनी, तो यहाँ पे अपने को समझना पड़ेगा रेजिस्टेंस जो है वो सपोर्ट कैसे बना है। यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इस चीज़ को समझना। जिन लोगों ने कल के दिन ये पोजिशनल Trade बनाए हैं ना कॉल में, ठीक है, यहाँ पे ये रेड कैंडल क्यों बनी, क्योंकि जैसे ही मार्केट इतना बड़ा गैप अप दिया तो इस लेवल पे जाके लोगों ने अपना प्रॉफिट बुक कर लिया। मैक्सिमम जिन लोगों ने पोजीशन Trade बनाएगा इस लेवल पे जाके उन्होंने सेलिंग की, तो मास सेलिंग की वजह से ये एक रेजिस्टेंस बना और यहाँ पर वापस आ गया। तो अब वही लोग जिन लोगों ने यहाँ पे सेलिंग की है वो एक बार वेट करेंगे कि वापस से इस लेवल पे अगर मार्केट आता है, क्योंकि ये स्विंग डे हाई हो चुका है, तो इस लेवल पे अगर मार्केट आता है तो हम वापस से बाइंग शुरू करेंगे, ठीक है। तो आप देखो पहले ये रेजिस्टेंस बना और फिर इसी लेवल पे मैंने मार्क किया है, यहाँ पे मैंने खुद एंट्री ली है, तब जाके मेरा ये प्रॉफिट बना है। आप देख सकते हो ऑर्डर सेक्शन में भी दिखाता हूँ, मैंने जो एंट्री ली है करीब दस बज के चौबीस मिनट पे ली है और दस बज के उनतीस तक में मेरा ये प्रॉफिट बुक हुआ। तो क्वांटिटी बहुत छोटी थी, सिर्फ पाँच लॉट में था और लोग पाँच सौ क्वांटिटी लेते हैं, बीस पॉइंट में एग्जिट करते हैं, दस हज़ार का प्रॉफिट बुक करते हैं, वहाँ रिस्क उनका बहुत ज़्यादा रहता है। तो यहाँ पे मेरा छोटा सा रिस्क था, मेरा जो रिस्क और रिवॉर्ड है वो वन इस टू फोर के समथिंग का आज का रहा है। तो आप देख सकते हो प्रॉफिट मेरा इतना है। और यहाँ पे प्रॉफिट मायने नहीं करता है, यहाँ पे आप पॉइंट्स देखो कि मैंने बाई किया कितने पे, मैंने बाई किया दो सौ इक्कीस, दो सौ बाईस के करीब पे, ठीक है। और मैंने अपना हाफ क्वांटिटी सेल किया, जो मैं हमेशा सबको प्रेफर करता हूँ कि मैक्सिमम क्वांटिटी निकालो ताकि आप लॉस से बच सकोगे। मैंने टू फिफ्टी फोर पे किया। उसके बाद मैंने छोटा टारगेट नहीं रखा, मैंने बड़ा टारगेट रखा। आप देख सकते हो कि मैंने फोर ट्वेंटी फाइव पे नेक्स्ट अपना एक लॉट सेल, सेल किया। वैसे मैं फिफ्टी कर रहा था बट ये ट्वेंटी फाइव ही हुआ गलती से। तो यहाँ पे फोर ट्वेंटी फाइव पे सेल, तो करीब दो सौ से ऊपर समथिंग टू हंड्रेड से ऊपर पॉइंट्स अपने को मिले।
तो यहाँ पे कितना अच्छा, मतलब आप देख सकते हो कि जब नुकसान हो रहे हैं तो अपने को छोटा करना है, ठीक है, और अगर प्रॉफिट हो रहे हैं तो उसमें बने रहना है, ठीक है। तो बने रहने से मतलब लालच नहीं होता, ठीक है। अगर आप ज़्यादा पॉइंट का वेट करो इसका मतलब लालच नहीं है, आपको पता होना चाहिए, आपको उस टाइप की न्यूज़ पे Trade कर लेना चाहिए, पहले भी आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए, आपके पास नोट्स होने चाहिए कि हाँ इस टाइप की न्यूज़ पे ऐसा इफेक्ट आता है मार्केट में। तो इस वजह से मैंने यहाँ पे होल्ड किया, ठीक है। तो अब आप देखो जो मैंने बताया, ये जो <clears throat> यहाँ पे ये जो रेजिस्टेंस है वो एक सपोर्ट बना, उसके बाद एक अपसाइड का मूवमेंट अपने को मिला। तो भाई सवाल ये है कि क्या यहाँ पे हर किसी ने प्रॉफिट बनाया, क्योंकि ये तो green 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 candle आ रही है, तो क्या हर किसी ने प्रॉफिट बनाया होगा? न-, नहीं, उन्हीं लोगों ने प्रॉफिट बनाया होगा जिसके पास प्रिपरेशन है, ठीक है, जो कल लेवल बना के रखे होंगे, जिन्हों, जिन्हों, जिनको पता होगा कि मार्केट कल कैसे परफॉर्म करने वाली, जिन्होंने न्यूज़ पढ़ा होगा, ठीक है, जो एक्चुअल में यहाँ पर एंट्री नहीं ली क्योंकि उनको पता है कैसी कंडीशन है मार्केट की, ठीक है। तो इसी से एक्सपीरियंस आता है, आपको पता होना चाहिए। अगर आप देखते हो ये एक अपसाइड सेम चीज़ आप देखोगे तो पुराने दिनों में भी हुआ है, जैसा यहाँ पे हुआ है, आप देख सकते हो। अगर किसी और चीज़ का देखें, किसी और दिन का, तो आई थिंक ये आप देख सकते हो यहाँ पे भी ये जो लेवल था, देखो यहाँ पे भी एक अपसाइड रैली थी, यहाँ पे लोगों ने सेलिंग की प्रॉफिट बुक करने के लिए क्योंकि इतना गैप अप हुआ, फिर ये यहाँ पे आया, फिर अपने को वेट किया इस लेवल के लिए, ये देखो यहाँ पे, इसके बाद से अपने को फिर एक अच्छा खासा टारगेट अचीव हो गया। तो क्योंकि मैंने यहाँ पे भी प्रॉफिट बुक किया है, इस वजह से मुझे पता है कि इतने बड़े रैली के बाद ये चीज़ हमेशा होती है, गैप अप के बाद में ये चीज़ हमेशा होती है कि यहाँ पे लोग अपना प्रॉफिट बुक करते हैं, फिर इतना एक रेंज क्रिएट होता है, फिर स-, रेजिस्टेंस जो सपोर्ट बन जाता है। तो गाइस यही रहा आज का प्रॉफिट। आप देख रहे हो मार्केट अब तो मैं क्लोज कर चुका हूँ और मेरा प्रॉफिट इतना ही आज का। तो अब कल मिलते हैं अपन, सॉरी, अब एनालिसिस वीडियो में मिलते हैं, देखते हैं कि क्या मतलब एक रैली दूसरी आ सकती है, क्या पुट भी आ सकता है कि अभी ये, अ, जो <clears throat> बुल्स आ गए हैं मार्केट में वो कंटिन्यू रहेगा, अपसाइड का ट्रिगर रहेगा या नहीं। तो गाइस मिलते हैं एनालिसिस वीडियो में। Thank you.